Hello beautiful soul, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं एंड सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं एंड अपना अपना ख्याल रख रहे हैं। इस video mein aap जानने वाले हैं कि जब भी आपको angelnumber222 या double two double two encounter होने लगता है तो इसका meaning क्या है, क्या कहना चाहते हैं आपके एंसेस्टर, क्या कहना चाहते हैं आपके गार्डियन एंजल्स, आर्कएंजल्स, यूनिवर्स, आपसे डिवाइन शक्तियाँ कुछ तो कहना चाहती हैं, आपके लिए कुछ तो मैसेज है, क्यों ये नंबर बार बार दिख रहा है, यही जानने वाले हैं। बट उससे पहले आप अभी तक हमारी इस प्यारी सी सोल फैमिली के पार्ट्स नहीं हैं तो आप channel को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी फैमिली के पार्ट बन जाइए एंड बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर अपडेट आपको समय पर मिल पाए एंड हर video को आप सबसे पहले वॉच कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं कि क्या होता है इस नंबर का meaning और क्यों दिख रहा है ये नंबर। जब भी आपको angelnumber222 या डबल टू डबल टू दिखने लगता है तो उसका फर्स्ट meaning यही होता है, या फिर किसी भी तरह का नंबर दिख रहा है, ज़ीरो से लेके चाहे जितने भी नंबर्स होते हैं, कोई भी नंबर आपको रिपीटेड दिख रहा है तो आपके लिए एक कॉमन meaning हर angel number के लिए रहता है और वो ये है कि डिवाइन शक्तियाँ, डिवाइनिक एंजल, यूनिवर्स आपसे कनेक्टेड हैं। उनका मैसेज है आपके लिए कि आप चाहे कैसी भी कंडीशन में हैं, सिचुएशन चाहे कितना भी विपरीत है, वो हमेशा आपके साथ हैं एंड हमेशा आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। इसका सेकंड meaning ये होता है कि अगर आपको हर जगह 222 नंबर दिख रहा है और आपको लग रहा है कि ये महज इत्तेफाक है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब भी आपको ये नंबर दिन भर में 5 बार, 6 बार, 7 बार दिख जाता है, हर रोज़ दिख रहा है, तो इसका आपके लिए कुछ बड़ा meaning है और उसे जानने की ज़रूरत है। तो जब भी आपको ये सडनली दिखने लगे, हर जगह हर जगह 222 या डबल टू डबल टू दिखने लगे, तो आप समझ लीजिए कि आप चाहे जैसे भी कंडीशन में हैं, वहाँ थोड़ी देर रुकने की ज़रूरत है। सपोज़ कोई ऐसी चीज़ है, कोई ऐसी बात है या कोई ऐसी सिचुएशन है जहाँ आपको लग रहा है कि आप दो राहें पे आके खड़े हो गए हैं, आपको कुछ नहीं समझ आ रहा है, आपको जाना किधर है, उस समय आपको हर जगह अगर angelnumber222 दिख रहा है तो आपके लिए यही मैसेज है कि आप इस समय थोड़ा धैर्य रखिए, थोड़ा रुक जाइए और सोचिए, समझिए, परखिए चीज़ों को कि सही चीज़ कहाँ दिख रही है आपको, सही रास्ता आपको किधर से मिल रहा है, आपको उसी रास्ते पे चलना है। बट ये नंबर दिखने का यही meaning होता है कि थोड़ी देर रुकने की ज़रूरत है आपको। अगर आप किसी को दुख दे रहे हैं, आपकी वजह से किसी को कष्ट मिल रहा है, वो अंदर ही अंदर आपसे हर्ट हो रहा है, आपसे बोल नहीं रहा है, आप जाने अनजाने में बार-बार किसी पर्टिकुलर इंसान को हर्ट कर रहे हो अपनी हरकतों से, अपने शब्दों से, अपनी आदतों से, अपने बिहेवियर से, तो आपको रुकने की ज़रूरत है, सोचने की ज़रूरत है कि कहीं आप गलत तो नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह अगर आपके किसी रिश्ते में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है या आपको लगता है कि ये मेरा टॉक्सिक रिलेशनशिप है, तो थोड़ा सा रुक जाइए और दिमाग पे ज़ोर दीजिए और सोचिए कि लड़ने से क्या कोई सोल्यूशन मिल रहा है आपको, नहीं मिल रहा है ना, तो दिमाग को शांत कीजिए और अच्छे से सोचिए। सोचने के बाद डिसीजन लीजिए कि आपको इस रिश्ते से निकलना चाहिए या नहीं। अगर निकलना चाहिए तो निकल जाइए, अगर रहना चाहिए तो प्यार से रहिए, बट लड़िए मत या सोचिए मत, दो राहें पे मत रहिए। बिल्कुल इसी तरह अगर आप स्टडी करते हैं, वहाँ आपको नेगेटिविटी लग रही है, आपको समझ नहीं आ रहा है आपको किधर जाना है किधर नहीं जाना है, हर चीज़ के लिए आपके लिए मैसेज है कि अपने दिमाग को शांत करके अच्छे से सोचिए, क्योंकि ये जो दो रास्ते दिख रहे हैं ना, उसमें से एक रास्ता है आपके लिए, लेकिन इस समय आपको समझ नहीं आएगा, इसीलिए वेट कीजिए, आपका डिवाइन टाइम भी आने वाला है। बट यूनिवर्स का भी मैसेज है कि थोड़ा सा रुकिए, थमिए और चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए। अगर आपको कुछ नहीं समझ आ रहा है तो ढूंढिए, कुछ ना कुछ तो मिलेगा आपको, लेकिन शांत रह के अपने माइंड को शांत कीजिए। अगर समझ नहीं आता है क्या करना है, कैसे शांत होना है, कैसे शांत रहना है, कैसे पॉजिटिव रहना है, तो आप मेडिटेशन स्टार्ट कीजिए, आपको खुद ही रास्ता मिल जाएगा। अगर कहीं कोई रास्ता नहीं दिख रहा है तो आपके लिए सबसे आसान होता है मेडिटेशन करना, या फिर कोई स्विच वर्ड यूज़ कीजिए, आपको बहुत जल्दी रास्ता दिख जाएगा। आज ही मैंने स्विच वर्ड वाली वीडियो अपलोड की है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो आई होप कि इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिली हो और ये वीडियो आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो डेफिनेटली इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड बेल आइकन को ज़रूर से और पर प्रेस कर लीजिएगा। और इस चैनल पे आपको बहुत सारी lawofattraction की वीडियो मिलती है, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं और अपनी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहते हैं अपनी कोई भी पर्सनल प्रॉब्लम मेरे साथ शेयर करना तो मेरी इंस्टा आईडी है स्काई विंग्स ट्रिपल टू, वहाँ आके फॉलो कीजिए एंड अपनी हर प्रॉब्लम मेरे साथ आप शेयर कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all.